अगर आपके होम गार्डन में लगा हुआ गुआवा का पौधा जो है काफ़ी बड़ा हो गया है, उसमें जो फल काफ़ी दूर आपकी पहुंच से बाहर लग रहे हैं और फल भी धीरे धीरे इसमें कम लगने चालू हो गए हैं, तो अब टाइम आ गया आपके गुआवा की हार्ड प्रूनिंग करने का। आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा हमारे पाँच साल पुराने गुआवा के प्लांट की हार्ड प्रूनिंग का, उसका पूरा रिजल्ट आपसे शेयर करूंगा। साथ ही आपसे मैं डिस्कस करूंगा कि गुआवा की हार्ड प्रूनिंग करने के फ़ायदे क्या होते हैं और किस केस में अगर आप गुआवा की हार्ड प्रूनिंग करते हैं तो आपको नुकसान भी हो सकता है। अगर मैं हार्ड प्रूनिंग को आपको एक लाइन में समझाना चाहूँ तो हार्ड प्रूनिंग एक ऐसी प्रूनिंग है जिसमें आप अपने गुआवा के प्लांट को एक तिहाई या आधे से ज़्यादा काट के उसके साइज़ को बिल्कुल छोटा कर देते हैं। हमारे इस पाँच साल पुराने गुआवा प्लांट की ये सेकेंड हार्ड प्रूनिंग है। पहली हमने की थी इक्कीस की सर्दियों में, तब ये प्लांट सत्रह अठारह फुट के करीब था, उसको काट के हमने करीब आठ फुट या नौ फुट का कर दिया था। फिर पिछले दो साल में दोबारा ये करीब तेरह चौदह फीट तक पहुंच गया है। तो इस, इस मार्च में हमने इसको दोबारा हार्ड प्रूनिंग की है और उसको हमने करीब सात फुट तक ले आए हैं। किसी भी प्लांट की अगर आप हार्ड प्रूनिंग करते हैं तो उसके लिए काफ़ी स्ट्रेसफुल हो जाता है, काफ़ी ये मेजर इवेंट है, क्योंकि आप उसका जो है काफ़ी बड़ा हिस्सा जो है आप उसको कट करके अलग कर देते हैं। लेकिन ये करना कई बार ज़रूरी हो जाता है। जैसे अगर आपके यहाँ पे लिमिटेड स्पेस है, टेरेस गार्डन में या रूफटॉप पे आप उगा रहे हैं, तो उस केस में फिर आपको प्लांट छोटा रखना होता है, तो उसकी हार्ड प्रूनिंग करके आपको उसके साइज़ को कट करके छोटा करना पड़ता है। दूसरे केस में जब आपका प्लांट काफ़ी पुराना हो जाता है, उसमें फिर आपके नए फूल या नई ब्रांचेज नहीं आते हैं और गुआवा बनने बंद हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, उस केस में भी आप उसकी हार्ड प्रूनिंग करके इसमें काफ़ी सारी जिसकी ओल्ड ब्रांचेज है उनको निकाल देते हैं। फिर उनमें जो नई ग्रोथ आती है इसमें फिर फ्लावरिंग एंड फ्रूटिंग दोबारा शुरू होती है। लेकिन इससे पहले कि आप हार्ड प्रूनिंग का डिसीजन लें अपने प्लांट में, आपको ये जानना जरूरी है कि प्लांट काफ़ी स्ट्रेस में आता है, उससे क्या हो सकता है। कई बार क्या होता है कि अगर आप हार्ड प्रूनिंग करते हैं तो आपका एक साल तक या कि इवन दो साल तक भी आपका जो है इसमें जो फ्रूट लगना बंद हो सकता है। अगर आपका प्लांट वीक है, उसकी आप हार्ड प्रूनिंग कर देते हैं, उस केस में फिर आपकी जो नई ग्रोथ नहीं आती है, फिर नई ग्रोथ आने में भी काफ़ी टाइम लग जाता है। कई बार क्या होता है कि आप हार्ड प्रूनिंग करते हैं तो जहाँ से आप कट करते हैं उसके उस एरिया से आपका जो प्लांट में डिजीज़ आ सकती है, तो उससे भी आपका प्लांट ख़राब हो सकता है। और कई केसेस में जो वर्स्ट केस है आपका, अगर प्लांट बहुत ज़्यादा वीक है तो आपका प्लांट मर भी सकता है। तो अगर आपके प्लांट को सही में ही हार्ड प्रूनिंग की ज़रूरत हो तभी इसकी आप हार्ड प्रूनिंग करें, और ऐसे टाइम पे करें जब प्लांट की कंडीशन इसके लिए अच्छी हो और साथ ही जो वेदर कंडीशन है वो भी आपकी हार्ड प्रूनिंग के लिए अच्छी हो, तभी आप अपने प्लांट पे हार्ड प्रूनिंग करें। गुआवा के प्लांट में ज़्यादा ग्रोथ आपके दो सीज़न में होती है। सर्दियों के बाद में जब स्प्रिंग आता है, बसंत आता है, तो उसमें इसकी जो ग्रोथ चालू होती है, बारिशों में भी इसकी ग्रोथ होती है। तो बारिशों में बीमारी के चलते हम इसकी हार्ड प्रूनिंग नहीं करेंगे। जो मेन आपका अच्छा वेदर हम कहेंगे आइडियल वेदर है, वो है सर्दी के बाद जब गर्मी में इसमें नई ग्रोथ होनी चालू हो, उससे पहले आप इसकी हार्ड प्रूनिंग करें, तो उसमें ज़्यादा चांसेस रहते हैं हार्ड प्रूनिंग के बाद भी जो प्लांट आपका अच्छे से रिवाइव कर जाएगा। आइडियल वेदर के बाद में प्लांट का हेल्दी होना भी बहुत ज़रूरी है हार्ड प्रूनिंग के लिए। जैसे किसी एक बीमार मरीज की आप मेजर सर्जरी या ऑपरेशन नहीं करते हैं, उसी प्रकार से एक डिजीज़ या एक वीक प्लांट की भी जो आप हार्ड प्रूनिंग नहीं करते हैं। तो अगर आपके प्लांट में उसका तना जो है काफ़ी अच्छा मोटा है, उसमें नए ब्रांचेज आ रही है, नई ग्रोथ हो रही है, उसमें फ्लावर वगैरह टाइम टू टाइम आते हैं, इसका मतलब आपका प्लांट जो है हेल्दी है, तो सही वेदर में आप उसकी हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। हमारे गुआवा प्लांट के हार्ड प्रूनिंग के बाद में तीन महीने के बाद का रिजल्ट आप ये देख रहे हैं। इसमें जो ब्रांचेज हैं करीब दो दो फुट की निकल आई हैं। जो आपकी जो पहले मेन ब्रांच थी उसमें से ऐसा लग रहा था कुछ भी नहीं ग्रो होगा, काफ़ी पंद्रह दिन बीस दिन तक तो कुछ भी इसमें ग्रो नहीं हुआ, बट धीरे धीरे आपने देखा था पहले जैसे छोटे छोटे फुटा हुए और फिर उसमें से ब्रांच निकलनी चालू हुई धीरे धीरे करके, और ये काफ़ी सारी ब्रांचेज जो है जो हार्ड प्रूनिंग के बाद जो मेन इसको जो स्टेम थी उससे निकल गई हैं। अब ये ब्रांचेज आपके ऊपर होंगे, इन्हें भी हमें मैनेज करना पड़ेगा। जैसे अभी ये बारिश आ गई तो इनको भी हम कट करेंगे और उम्मीद करेंगे उसमें जो नई ग्रोथ आएगी उसमें आपकी फिर से फ्लावरिंग और फ्रूटिंग बनेगी। हमारे इस गुआवा प्लांट के तीन महीने के अंदर ही आप जो ग्रोथ देख रहे हैं वो पर्सनली इसकी स्टोर्ड एनर्जी की वजह से, इसकी जो रूट्स में एनर्जी स्टोर थी या इसके जो तने में एनर्जी स्टोर्ड है उसकी वजह से इसने जो है दो से तीन महीने में जो आपकी इतनी अच्छी नई ग्रोथ दे दी है। अगर आप किसी छोटे प्लांट की हार्ड प्रूनिंग करते हैं या किसी वीक या डिजीज प्लांट की हार्ड प्रूनिंग करते हैं तो उसमें आपका ऐसा रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। तो यूजली हमारे जो नए बिगनर गार्डनर होते हैं उनको बहुत जल्दी होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्लांट को अच्छा से अच्छा बना दें, तो उसमें कई बार वो हार्ड प्रूनिंग भी करते हैं। तो छोटे प्लांट की कभी भी हार्ड प्रूनिंग ना करें। पहले साल में तो इसकी ग्रोथ को जैसे वो अपना ग्रो हो रहा है उसको ग्रो होने दे। एक साल या दो साल के बाद में जब उसमें तने में उसके जो है उसकी मोटाई बढ़ जाए, उसकी ब्रांचेज वगैरह अच्छे हो जाए, उसमें आप देखें इसमें प्रॉपर फूल आ रहा है, नई ग्रोथ बराबर बन रही है, तो उसके बाद ही फिर अपनी ज़रूरत के हिसाब से, स्पेस के हिसाब से हार्ड प्रूनिंग करके उसको शेप देने की कोशिश करें। इस साल जब हमने अपने गुआवा के प्लांट में हार्ड प्रूनिंग का डिसीजन लिया तो हमें पता था इसमें जो नई ग्रोथ निकलेगी एक या दो या तीन महीने के बाद में उसमें आपकी फ्लावरिंग नहीं होगी, इस सीज़न में हमें फ्रूट खाने को नहीं मिलेंगे, गुआवा खाने को नहीं मिलेंगे। तो इसके लिए हमने लेफ्ट साइड में एक ब्रांच थी, उसको जो रिलेटिवली नई ब्रांच थी उसको हमने पूरा कट नहीं किया, उसको करीब हमने तीन चार फुट छोड़ दिया। उसमें आपके कुछ ब्रांचेज निकली हुई थी, उन ब्रांचेज में जो इस साल नई ग्रोथ आई उसमें आपके फ्लावर्स बने और वो फ्लावर जो है फ्रूट में भी कन्वर्ट हुए। तो इस तरह हमारा जो पूरा प्लांट था वो ऐसा नहीं हुआ कि इसमें बिल्कुल भी इस साल जो हमें फ्रूट खाने को ना मिले, कुछ फ्रूट हमें खाने को ज़रूर मिलेंगे। हमारे गुआवा का प्लांट जो है पूरा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र से ग्रो किया हुआ है। अगर आप भी अपने प्लांट को ऑर्गेनिक वे में ग्रो करना चाहते हैं तो अच्छी क्वालिटी का ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र और ऑर्गेनिक स्प्रे हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप उनको जाके एक बार जरूर चेक कीजिए। इस वीडियो में हमने बात की गुआवा की हार्ड प्रूनिंग आप कैसे कर सकते हैं, लेकिन बाकी के टॉपिक जैसे गुआवा प्लांट को आप कैसे स्टार्टिंग में प्रूनिंग करें, उसमें क्या खाद डालें, उसमें आपको कीड़ों से उसको कैसे बचाना है, उसकी कटिंग कैसे करनी है, सर्दियों के टाइम पे कौन सी कटिंग होती है, बारिश के टाइम में कौन सी कटिंग होती है, सारी जानकारी अगर आप चाहते हैं गुआवा की कंप्लीट जानकारी उसको गमले में ग्रो करने के बारे में, तो आप हमारी जो प्लेलिस्ट है गुआवा को गमले में कैसे होगा उसको एक बार जरूर चेक कीजिए। उसमें टोटल ग्यारह जो वीडियो है वो आपके गुआवा के बारे में जो भी आपको क्वेश्चन आएंगे उसके रिलेटेड एक टॉपिक आपको उस प्लेलिस्ट में जरूर मिल जाएगा।
तो डियर व्यूअर्स, ये तो आज के वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिए और आप उसको ज़रूर शेयर कीजिए। हमारे चैनल को आपके सपोर्ट की ज़रूरत है और आप हमारे चैनल को इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सपोर्ट कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, आज के वीडियो में इतने ही। जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में, एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक मेरा Shashi का आप सबको नमस्कार।